हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है toppers strategy चैनल में। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ डबल circular seating arrangement, जो कि आने वाले S B I P O mains के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है इस प्रकार का क्वेश्चन हमें प्री में, प्री एग्ज़ाम में भी देखने को मिले। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको जब भी एग्ज़ाम में आए तो आप उसे कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, क्या-क्या सावधानी बरतना चाहिए, क्या कुछ स्ट्रेटजी होना चाहिए जिससे आप आसानी से बहुत ही कम समय में इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। तो आइए यहाँ पर देखते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने यह चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर क्लिक कर इसे सब्सक्राइब करें, और अगर आप मोबाइल से चला रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक कर आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए देखते हैं आज का यह वीडियो। यहाँ पर दिया हुआ है कि आठ मित्र हैं, उनके नाम दिए हैं अमित, बालू, चिंटू, दीपक, पंकज, कुणाल, राज और सूरज, जो दो सर्कल में इस प्रकार बैठे हैं कि भीतर के सर्कल में बैठे व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति का मुख बाहरी सर्कल में बैठे व्यक्ति मुख के ठीक विपरीत है, और बाहर सर्कल में बैठे व्यक्ति बाहर बाहरी सर्कल में कौन-कौन व्यक्ति बैठे हैं वो बताएं इनने, पंकज, कुणाल, राज और सूरज। पंकज के लिए हम पी लिख सकते हैं, कुणाल के लिए क्यू लिख सकते हैं, राज के लिए आर लिख सकते हैं और सूरज के लिए हम एस लिख सकते हैं। क्योंकि हमें समय का बहुत बचत करना है तो जितना शॉर्ट फॉर्म यूज़ हो सके उतना हम शॉर्ट फॉर्म यूज़ करते चलेंगे। बट शॉर्ट फॉर्म ऐसा यूज़ करना है जो हम आसानी से समझ सकें और हमें बाद में कोई दिक्कत ना आए। अगर आप पी से पंकज में कंफ्यूज हो रहे हैं तो आप पी एन के जे कुछ भी आप आपके हिसाब से वहाँ पर लिख सकते हैं। और बताया गया है कि और सभी का मुख केंद्र की ओर है, मतलब ये जो लोग हैं बाहर के सर्कल में बैठे हैं और इन सभी का मुंह जो है केंद्र की ओर है। केंद्र हमारा ये है तो इसकी तरफ है। जबकि भीतर सर्कल में बैठे व्यक्ति, भीतर सर्कल में बैठे व्यक्ति कौन-कौन है? अमित, बालू, चिंटू और दीपक। अमित के लिए हम ए लिख सकते हैं, बालू के लिए बी, चिंटू के लिए सी और डी दीपक के लिए। तो यहाँ पर हम इस प्रकार से इन्हें लिख सकते हैं कि अंदर जो है ए बी सी डी बैठे हुए हैं, जिससे हमें कोई कन्फ्यूज़न ना रहे, और बाहर जो है P Q R S Pankaj, Kunal, Raj और सूरज बैठे हुए हैं। और प्रत्येक को अलग-अलग रंग पसंद हैं, जैसे लाल, पीला, नीला, हरा, सफ़ेद, काले, नारंगी और बैंगनी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताया गया है कि आठ लोग हैं, चार जो फ्रेंड हैं वो अंदर वाले सर्कल में बैठे हैं और चार फ्रेंड जो हैं वो बाहर वाले सर्कल में बैठे हैं। बट ये नहीं बताया गया है कि उनको जो है बाहर वालों को कौन सा कलर पसंद है और अंदर वालों को कौन सा कलर पसंद है। तो हमें बस ये पता करना होगा कि अंदर वाला कौन व्यक्ति कहाँ पर बैठा हुआ है, उसे कौन सा कलर पसंद है और इसी तरीके से बाहर व्यक्ति, बाहर वाले व्यक्ति कहाँ पर बैठे हुए हैं, क्या अरेंजमेंट है और कौन से कलर पसंद करते हैं, ये सब हमें पता लगाना है। साथ में यहाँ पर यह भी दिया है कि इसी क्रम में हो, ये ज़रूरी नहीं है। तो सबसे पहले हम देखें इन्फॉर्मेशन क्या दी हुई है हमें। दीपक को जो है पीला, ना ही पीला पसंद है ना ही सफ़ेद पसंद है और उसका मुख जो है राज की ओर है। मतलब यहाँ पर दिया है दीपक जो है हम कहीं भी बैठा सकते हैं। मान लीजिए हमने दीपक यहाँ पर बैठाया है तो उससे दीपक को ना ही पीला पसंद है ना ही सफ़ेद पसंद है। तो इसके लिए हम ये नॉट का निशान लगा देंगे। और ये किसके सामने बैठा है? ये जो है हमारे राज के सामने बैठा हुआ है और जिसे ना ही काला पसंद है और ना ही बैंगनी रंग पसंद है। तो हम राज के लिए आर लिखते हैं और इसे हमें पता है कि काला भी सॉरी ना ही काला पसंद है इसे और ना ही बैंगनी रंग पसंद है आर को। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से लिख सकते हैं, ये पीला है। अब इसके बाद हमें इन्फॉर्मेशन दी हुई है। अब हम यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी डायग्राम लेकर चलेंगे, क्योंकि हो सकता है हमें एक से ज़्यादा पॉसिबिलिटी डायग्राम बनाना पड़े, तो हम एडवांस पर यहाँ पर बना के ऑलरेडी रख लेते हैं। डी को जो है पीला पसंद नहीं है, ना ही सफ़ेद रंग पसंद करता है, तो यहाँ पर ये नॉट का निशान लगा दिया, आर का निशान आ गया। यहाँ पर ये काला पसंद नहीं आएगा और उसे ये बैंगनी रंग पसंद नहीं आएगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं जो कि मैंने puzzle और sitting arrangement arrangement पर डाले हुए हैं, तो आप वहां जाकर आपके इसके जो कुछ बेसिक नियम हैं, जो कुछ भी आपके रूल्स रेगुलेशन होते हैं, वो सब मैंने पहले बता चुका हूं। अगर आपको बेसिक्स क्लियर नहीं है तो आप वहां जाकर मेरे पुराने वीडियो देख सकते हैं। अब इसके बाद हमें बताया गया है कि वह व्यक्ति जिसे नारंगी रंग पसंद है, लाल रंग पसंद करने वाले व्यक्ति के मुख की ओर बैठा है। मतलब बताया गया है कि जिस व्यक्ति को लाल रंग पसंद है वह किसके सामने बैठा हुआ है, नारंगी रंग पसंद करने वाले व्यक्ति की तरफ बैठा हुआ है। तो अब हम यहाँ पर लाल कहीं भी रख सकते हैं, हो सकता है लाल इस साइड आए, हो सकता है लाल या इस साइड आए, यहाँ आ सकता है, यहाँ कहीं भी आ सकता है। तो हम इस इंफॉर्मेशन को होल्ड कर कर रखेंगे और यहाँ पर लिखते चलेंगे, जिससे हमें ज़्यादा पॉसिबिलिटी डायग्राम ना बनाना पड़े। अब इसके बाद दिया है, बैठा है अमित, जो कि हरा रंग पसंद करता है।
दिया हुआ है कि अमित जो है हरा रंग पसंद करता है और नीला रंग पसंद करने वाले व्यक्ति के निकटतम पड़ोसी की ओर मुख करके बैठा है। मतलब दिया है यहाँ पर सेकंड नंबर पे लिखें, अमित के लिए हम ए लिख सकते हैं। अमित जो है हरा रंग पसंद करता है और किसके सामने बैठा है? उस व्यक्ति के सामने बैठा है जिसका पड़ोसी को नीला रंग पसंद है। मान लीजिए अमित जो है इसके सामने बैठा हुआ है और उसके पड़ोसी को नीला रंग पसंद है, बट ये पक्का नहीं है कि नीला इस साइड आएगा या इस साइड आएगा, तो हम यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी, मतलब नीला इस साइड भी आ सकता है और इस साइड भी आ सकता है। अब इसके बाद हम देखें कि राज जो है सूरज के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। राज जो है हमारा सूरज के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। राज के लिए हमने यहाँ पर आर लिखा हुआ था, तो कहाँ पर बैठा है ये? सूरज के बाएं से दूसरे स्थान पर। सूरज ये है और इसका मुख जो है अंदर की ओर है, तो ये बाएं से दूसरा हमारा राज इस साइड आएगा। सेम हम यहाँ पर करेंगे, सूरज के बाएं से दूसरे स्थान पर राज आ गया हमारा। अब इसके बाद दिया है कि वह व्यक्ति जिसे सफ़ेद और लाल रंग पसंद है, सफ़ेद और लाल रंग पसंद है, अलग-अलग सर्किल में बैठे हैं। ठीक है, मतलब ये दिया है हमें, अगली इन्फॉर्मेशन दिया है कि जिसे लाल रंग और सफ़ेद पसंद है, लाल और सफ़ेद रंग पसंद है, अलग-अलग सर्कल में बैठे। मान लीजिए ये सर्कल है और इन दोनों का सर्कल एक नहीं है, मतलब अगर लाल अंदर वाले सर्कल में आएगा तो सफ़ेद में भी में भी कि पक्का सफ़ेद जो है बाहर वाले सर्कल में ही आएगा। और आगे इन्फॉर्मेशन हमें दी हुई है कि वह व्यक्ति जिसे काला रंग पसंद है सूरज के ठीक बाएं बैठा है। जिस व्यक्ति को भी काला, सूरज कहाँ पर हमारा ये है, और जिसको भी काला रंग पसंद है सूरज के बाएं, अब सूरज का बाएं कौन सा होगा हमारा ये, तो यह जाएगा हमारा काला रंग पसंद करेगा सूरज के बाएं वाला व्यक्ति, यहाँ पर काला हम यहाँ पर भी लिख लेंगे। कुणाल जो कि नीला रंग पसंद नहीं करता है, क्या दिया है हमें कि कुणाल जो है नीला रंग पसंद नहीं करता है और अमित की ओर मुख करके भी नहीं बैठा है। यहाँ पर हमें पता है, बताया है कि कुणाल के लिए हमने क्यू लिया है, क्यू जो है अमित के सामने नहीं बैठा है, ना ही वो नीला रंग पसंद करता है। मतलब दिया है कि अमित के सामने क्यू कभी भी नहीं आ सकता किसी भी तरीके से, ना ही उसके बाजू में जो नीला रंग पसंद किए है उसके लिए क्यू आ सकता है, ना ही क्यू आ सकता है। अब अगली इन्फॉर्मेशन देखें कि वह व्यक्ति जिन्हें काला और बैंगनी पसंद करता है, मतलब वो व्यक्ति जो काला और बैंगनी रंग पसंद करते हैं वह निकटतम पड़ोसी हैं। अब काला हमारा कहाँ आ गया? अब काला हमारा जो है इस साइड है और बताया गया है कि काला और बैंगनी जो है आपस के निकटतम पड़ोसी है, तो काला यहाँ पर आ गया तो बैंगनी यहाँ पर आ सकता है, बट पहले ही शुरुआती कंडीशन में दे रखा है कि बैंगनी जो है यहाँ पर नहीं आ सकता है, तो काला यहाँ पर है तो इसका निकटतम पड़ोसी कौन होगा? ये हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा बैंगनी, क्योंकि काला और बैंगनी जो है निकटतम पड़ोसी है। यहाँ पर हम बैंगनी लिख लेते हैं। इसके बाद दिया है और इनमें से एक का मुख बालू की ओर है जो कि पीला रंग पसंद करता है। अब यहाँ पर तो दोनों डायग्राम जो है सेम चलते रहे, मगर अब दे दिया उनने कि इन दोनों में से एक व्यक्ति का मुख जो है बालू की ओर है, बालू बोले तो हमारा बी, बी की ओर है और उसे जो है पीला रंग पसंद है। तो दोनों कंडीशन के लिए एक बार बालू को हम यहाँ पर बिठा देते हैं जिसे पीला रंग पसंद है, और एक बार बालू को हम यहाँ पर बिठा देते हैं जिसे पीला रंग पसंद है। अब आगे दिया हुआ है कि वह व्यक्ति जिसे नारंगी और हरा रंग पसंद है समान सर्कल में बैठे हैं परंतु निकटतम पड़ोसी नहीं है। मतलब कि जो व्यक्ति जो नारंगी और हरा रंग पसंद करते हैं, नारंगी और हरा रंग पसंद करते हैं, एक ही सर्कल में बैठे हुए हैं, सेम सर्कल, सेम सर्कल में बैठे हुए हैं, बट वो दोनों जो हैं निकटतम पड़ोसी नहीं हैं, मतलब एक का अंतर रहेगा, दोनों आसपास नहीं बैठे रहेंगे। तो अब हमारे पास जो है कंडीशन सभी पूरी हो चुकी हैं, अब हम इसे सॉल्व करना है। तो देखें कैसे करेंगे। तो यहाँ पर दिया है कि लाल और जो नारंगी जो है आमने सामने बैठे हुए हैं, बट हमें ये नहीं पता कि लाल किस किस सर्कल में आएगा और नारंगी किस सर्कल में आएगा, तो अभी हम इसको होल्ड करके रखते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है सेकंड वाली इन्फॉर्मेशन। तो उसमें दिया है कि अमित जो है हरा रंग पसंद करता है, और यहाँ पर क्या दिया है कि नारंगी और हरा रंग जो है एक ही सर्कल में है बट पास पास नहीं है। तो मान लीजिए यहाँ पर पीला है, ठीक है, अगर हम ए यहाँ लेते हैं, ए कौन सा रंग पसंद करता है, मान लेते हैं हम ए जो है यहाँ पर लेते हैं हरा, तो नारंगी कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आ नहीं सकता क्योंकि हरा रंग और नारंगी रंग पास पास नहीं बैठे हैं। हरा यहाँ पर आ गया, नारंगी आ जाएगा हमारा यहाँ पर। अब क्या दिया है कि नारंगी जो है लाल रंग वाले के सामने बैठा है, तो नारंगी के सामने कौन है, ये है।
साथ में ये भी दिया है कि हरे रंग वाले जो हरा रंग पसंद करता है अमित, उसके बाजू में नीला रंग पसंद करने वाला बैठा हुआ है। तो अब यहाँ पर हरा है, उसके सामने कौन है? बैगनी। अब इसके बाजू में कौन बैठा है? नीला रंग पसंद करने वाला। अगर यहाँ देखें तो ये बंदा जो है काला रंग पसंद करता है, खाली जगह बचती ये, मतलब नीला रंग जो पसंद करेगा वो होगा हमारा ये, इस जगह नीला रंग पसंद करने वाला बैठेगा। अब हमें अगली इन्फॉर्मेशन देखें हम कि दिया है कि लाल और जो नारंगी है आमने सामने बैठे हैं। लाल हमारा यहाँ पर आ गया है और नारंगी रंग यहाँ पर आ गया है। ठीक है दोस्तों, अब दिया है कि कुणाल जो है, कुणाल नीला रंग पसंद नहीं करता, तो कुणाल यहाँ पर आ नहीं सकता, तो कुणाल के लिए जगह बचती है हमारी सिर्फ एक, तो ये आ जाएगा हमारा कुणाल के लिए क्यू, मतलब क्यू जो है काला रंग पसंद करेगा। अब हमारे पास कौन से वर्ड बचे? आर हो गया है, क्यू हो गया, एस हो गया, बचा हमारे पास सिर्फ पी, हमने ये पी कर दिया। ठीक है, अब यहाँ पर देखो तो ए हो गया है, बी हो गया है, डी हो गया है और बचा है हमारा सी, तो हमने यहाँ पर सी कर दिया। अब इसके बाद देखें, अब अगली इन्फॉर्मेशन हमें दी है जो बची हुई है अभी तक कि लाल और जो सफ़ेद रंग वाले हैं अलग-अलग सर्कल में बैठे हुए हैं। लाल जब हमें पता चल गया यहाँ पर बैठा है तो सफ़ेद हमारा पक्का यहाँ पर आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये वाली जो है सॉल्व हो चुकी है हमारी इस वाले डायग्राम से। पीले को अगर हम यहाँ पर बैठाते हैं तो अगर हम पीले को यहाँ पर बैठाएं तो देखें कि कैसे होगा ये सॉल्व। अब अगर हम ए को यहाँ बैठाएं, ठीक है, ए जो कि हरा रंग पसंद करता है, हरा रंग यहाँ पसंद करता है, तो काला रंग नीला रंग कहाँ पर आएगा? नीला यहाँ आ नहीं सकता, नीला आएगा हमारा यहाँ पर, हरा यहाँ पर आ गया तो यहाँ पर क्या आएगा? नारंगी रंग आएगा। नारंगी क्यों आएगा? क्योंकि नारंगी और हरे जो हैं सेम सर्कल में बैठे हैं बट एक दूसरे के आसपास नहीं बैठे हैं, तो नारंगी यहाँ आएगा और लाल रंग जो है ये आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अभी तक हमने जितना भी कुछ puzzle किया इस वाले डायग्राम में भी जो है कंडीशन अभी तक सब सेम चल रही है, मतलब पॉजिटिव चल रही हैं। अब देखें कि अब हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या बची हुई है। अब दिया हुआ है कि अमित के सामने जो है क्यू नहीं बैठता है, अमित के सामने जो है, सामने वाले को क्यू रंग क्यू नहीं है, तो क्यू कहाँ पर आएगा? क्यू आएगा हमारा यहाँ पर। तो पी कहाँ पर आ जाएगा हमारा? पी पी आ जाएगा हमारा यहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाजू में भी क्यू नहीं था तो क्यू आ गया यहाँ। फिर बचा कौन सा हमारा? सिर्फ पी, पी आ गया हमारा यहाँ पर। अब इसके बाद बचे तो ए हो चुका है, बी हो चुका है, डी हो चुका है, अब बचा सिर्फ सी, तो सी हमने यहाँ पर कर दिया। अब हमारे पास बचा सिर्फ एक लाल और सफ़ेद जो है अलग अलग सर्कल में बैठे हुए हैं। देखिए तो यहाँ पर लाल इस वाले सर्कल में हो चुका है, तो सफ़ेद कहाँ पर आएगा? सफ़ेद पक्का अंदर वाले सर्कल में आएगा, क्योंकि लाल और सफ़ेद जो है अलग अलग सर्कल में बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर आ चुका है नारंगी, यहाँ पर आ चुका है पीला, यहाँ पर आ चुका है हरा। तो सफ़ेद कहाँ पर आएगा? सफ़ेद आएगा यहाँ पर। बट सफ़ेद हमने सबसे स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि सफ़ेद जो है इस जगह पर नहीं बैठ सकता है, डी को सफ़ेद रंग पसंद नहीं है। इसका मतलब है कि ये वाली कंडीशन जो है, ये वाला डायग्राम जो है गलत है। सही कौन सा हमारा? सही वाला ये है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम कितने आसानी से डबल circular seating arrangement को सॉल्व कर सकते हैं अगर हम पूरी तरीके से कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, मन लगा कर करें, तो ये हंड्रेड परसेंट आसानी से इस प्रकार का, इस लेवल का क्वेश्चन आप मुश्किल से दो से तीन मिनट में आसानी से सॉल्व कर सकते हैं अगर आप थोड़ी सी भी प्रैक्टिस करें तो। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरा यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें अगर पसंद आया है तो, और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके कोई भी सुझाव हैं, सवाल हैं तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।